नमस्कार दोस्तों, नवरात्रि नज़दीक है, उसी उपलक्ष्य में आज मैं लेकर आई हूँ बड़ी आसान एक स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी। इसमें कोई चाशनी बनाने का झंझट नहीं है, तो बिगिनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं। ये बड़ी सुपर सॉफ्ट बिल्कुल मिल्क केक की तरह बन करके तैयार होती है। घर में रखे सामान से आसानी से बना सकते हैं और एक बार बनाकर रख लीजिए और बिना फ्रिज में स्टोर किए आप इसे एक हफ्ते तक खा सकते हैं। जो मेरे बहन भाई पूरे नौ के नौ दिन व्रत रखते हैं, उनके लिए ये बड़ी ही पौष्टिक और परफेक्ट रेसिपी है। तो स्वागत है आपका अपने channel homemade recipe by Sunita Singh पर। आइए बनाते हैं Navratri Special व्रत में खाई जाने वाली मिठाई। इसे बनाने के लिए ये मैंने फूल मखाने लिए हैं, इन्हें कढ़ाई में डाल दूंगी। जब तक कढ़ाई गर्म होगी मैं फ्लेम मीडियम रखूंगी। जैसे ही कढ़ाई गर्म हो जाएगी फ्लेम मैं लो कर दूंगी और एंड तक जब तक हमारे मखाने क्रिस्प नहीं होते हैं तब तक इन्हें लो फ्लेम पर मैं भून कर तैयार करूंगी। ये 250 ग्राम मखाने हैं, एक बार भून कर रख लेती हूँ। लगभग 9-10 मिनट बाद मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। अब गैस की फ्लेम बंद कर दूंगी और इन्हें किसी दूसरे बर्तन में निकाल कर कम्प्लीटली ठंडा कर लूँगी। उनमें से मैंने कुछ मखाने को इस तरीके से दरदरा पीस लिया, कुछ मोटे दाने हैं और एक बॉल भर के ले लिया। बाकी मखाने के मैं कुछ और रेसिपी बनाऊंगी। सेम उसी बॉल से नाप करके ये मैंने दूध की malai ली है। ये मेरे टोन्ड मिल्क की malai है, इसमें ज़्यादा चिकनाई नहीं होती है। और malai को स्टोर कैसे करना है उसके लिए किसी भी ढक्कन वाले बर्तन में इसे रखिएगा और डीप फ्रीज़र में स्टोर कीजिएगा, फिर आप काफ़ी दिन तक इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। सेम उसी बॉल से नाप करके मैंने ये एक बॉल गुड़ को क्रश करके ले लिया है और ये पाँच से छः छोटी इलायची के दाने निकाल कर इन्हें क्रश कर लिया है। अब सबसे पहले मैं बर्फ़ी जमाने के लिए ट्रे तैयार करती हूँ। तो ट्रे को मैंने घी से ग्रीस कर लिया है। आपके पास ऐसी ट्रे नहीं है तो आप किसी थाली को भी ग्रीस कर सकते हैं। ऊपर से मैंने एक बटर पेपर लगा दिया, उसे भी घी से ग्रीस कर लूँगी। अब कढ़ाई में सबसे पहले मैं ये malai डाल दूँगी, साथ में जो मैंने गुड़ क्रश करके रखा है उसे डाल दूँगी। गैस की फ्लेम लो रखूँगी, लगातार इसे चलाते हुए गुड़ को मैं मेल्ट होने दूँगी। यहाँ मैं एक चीज़ बता दूँ, मेरे टोन मिल्क की malai है तो इसमें चिकनाई का कंटेंट बहुत कम होता है। यदि आपकी फुल फैट मिल्क है तो आप आधा malai लें और आधा दूध इस्तेमाल करें। देखिए गुड़ अच्छी तरह से इसमें डिजोल्व हो गया है। अब हमें थोड़ा गाढ़ा करना है, तो हमने इसे कितना गाढ़ा करना है तो मैं इसकी पहचान आपको बताती हूँ। इसे एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, बस इस तरीके से थोड़ा सा चिपचिपा हो इतना ही हमें पकाना है। अब हम इसमें जो हमने ड्राई रोस्ट करके मखाने को कोसली पीस के रखा था उसे डाल देंगे, साथ में क्रश की हुई इलायची के दाने भी डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। इस दौरान मैंने गैस की फ्लेम बंद कर दी है।
अब देखिए अच्छे से मिल गया, लेकिन अभी बर्फ़ी जमाने की कंसिस्टेंसी नहीं है, तो मैंने गैस की फ्लेम ऑन कर दी है और एक दो मिनट के लिए धीमी फ्लेम पर इसे और पका लूँगी। अब आप देख सकते हैं धीरे धीरे इसने कढ़ाई छोड़ना स्टार्ट कर दिया, लेकिन अभी हमें और पकाना है, बिल्कुल डो की फॉर्म में इसे ले आना है। जैसा हम पूड़ी पराठे का आटा बनाते हैं बस सेम वही फॉर्म हमें लेके आना है। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल डो की फॉर्म में आ गया ये, और इसने घी छोड़ना भी स्टार्ट कर दिया है। ये बर्फ़ी जमने की परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। अब ट्रे को हमने पहले से ग्रीस करके तैयार रखा है, उसमें इस बर्फ़ी के मिश्रण को डाल देंगे और करछी से दबाते हुए अच्छी तरह से इसे एक साथ कर लेंगे। अब चम्मच को भी ग्रीस करके अच्छी तरह से इसे बिल्कुल स्मूथ बना लेंगे। अब इसे काजू बादाम के कतरन से गार्निश कर देंगे। आप चांदी के वर्क से भी कर सकते हैं, लेकिन फास्ट में चांदी का वर्क इस्तेमाल नहीं करते हैं। अब इसे चम्मच से अच्छी तरह से दबा दूंगी और इसे लगभग आधा घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ दूंगी। आधा घंटे बाद देखिए हल्का सेट हो गया। अब इसे आप अपने मनचाही शेप में काट सकते हैं। मैं इसे चौकोर शेप में कट कर रही हूँ। आप देखिएगा मैंने इसे कट कर लिया है। अब इसे एक दो घंटे के लिए अच्छी तरह से सेट होने के लिए छोड़ दूँगी। लगभग दो घंटे बाद ये अच्छे से सेट हो गया है। अभी स्टार्टिंग के पीसेस थोड़ा ठीक नहीं निकलते हैं, उसके बाद बिल्कुल परफेक्ट पीस निकलते हैं। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया पीस निकल कर तैयार हुए हैं ये। इसी तरीके से मैंने ट्रे से सभी बर्फ़ी के पीसेस को सेपरेट कर लिया है। आप देख सकते हैं कितनी परफेक्ट मखाने की बर्फ़ी तैयार हुई है हमारी। मैंने पहले भी मखाने की बर्फ़ी बनाई है, उसे मैंने चीनी के साथ बनाया। आइए तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए लग रहा है ना बिल्कुल मिल्क केक जैसा, और टेस्ट तो इसका बड़ा ही लाजवाब है। तो लीजिए हमारी मखाने की बर्फ़ी नवरात्रि व्रत के लिए बनकर तैयार है। आप इसे एक बार बना करके आराम से कंटेनर में स्टोर कर लीजिए और बिना फ्रिज में रखे भी एक हफ्ते तक खा सकते हैं। तो बनाइएगा और बताइएगा ज़रूर आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली सभी नई रेसिपीज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचें। Thanks for watching. मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।